नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Cric with Ranjeet में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं RCB और राजस्थान रॉयल्स के बीच खेले जाने वाले मुकाबले के बारे में कि इनका dream 11 team prediction क्या रहने वाला है। फुल एनालिसिस के साथ मैं इस वीडियो में हाजिर हूं, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों 28 मार्च को यह मैच खेला जाएगा शाम 7 बजे सोमवार की आज ही के दिन। यानी पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये बैट्समैन को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और शॉर्ट बाउंड्री है यहाँ पे, यहाँ पे शॉर्ट बाउंड्री है एंड क्विक आउटफील्ड है, यानी काफ़ी तेज़ी से रन बनता है यहाँ पे। अभी यहाँ पे रिकॉर्ड की बात करें तो मैचेस की यहाँ पे चौरासी मैचेस खेले गए हैं पहले, और बैटिंग करने वाली टीम पहले बैटिंग करने वाली टीम चालीस जीती है और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम चौवालीस जीती है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो यहाँ पे RCB ने दो सौ पैंतीस रन बनाया है, एवरेज स्कोर एक सौ सड़सठ रहता है सभी मैचों का, और लोवेस्ट स्कोर सड़सठ है के के आर का दस विकेट के नुकसान पे। वहीं इस स्टेडियम में बिलो स्कोर की बात करें तो डेढ़ सौ से कम बाईस बार हुआ है और 170 और 150 के बीच में 17 बार ऐसा हुआ है कि स्कोर 150 और 170 के बीच में ही बनता है। स्कोर एक सौ एक स्कोर 170 और एक सौ नवासी के बीच में बात करें तो एबव तीस बार हुआ है और 190 के एबव की बात करें तो केवल 15 बार हुआ है। इस टूर्नामेंट में बात करते हैं कि वानखेड़े स्टेडियम कैसा बिहेव करता है इस टूर्नामेंट में, तो टोटल मैच तीन मैच खेले गए हैं गए हैं यहाँ पे। बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जीरो जीती है, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम तीन जीती है। पहले बैटिंग करते हुए एवरेज स्कोर की बात करें तो 141 रहता है और सेकंड बैटिंग करते हुए 144 रहता है। विकेट रिकॉर्ड की बात करें स्पिनर और पेसर्स की, कौन कितने विकेट लेता है स्पिनर्स या पेसर्स इस विकेट पे वानखेड़े के, तो फर्स्ट इनिंग्स की बात करें तो स्पिनर और पेसर्स, स्पिनर ने तीन और पेसर ने सोलह विकेट निकाले थे। और वहीं सेकेंड इनिंग की बात करें तो स्पिनर ने पाँच और आठ पेसर्स ने, यानी कुल मिल, कुल मिला जुला के बात किया जाए तो यहाँ पे पेसर्स का बोलबाला रहता है वानखेड़े स्टेडियम में। और दोनों इनिंग्स की बात करें तो स्पिनर ने यहाँ पे आठ विकेट निकाले हैं और पेसर्स ने चौबीस, यानी लग रहा है यहाँ पे तीन गुना फ़ायदा मिलने वाला है पेसर्स को। तो आपके लिए dream 11 में अच्छा पिक बन सकते हैं फास्ट बॉलर, यानी हम फास्ट बॉलर को आप ज़्यादा लेके चलेंगे आप dream 11 team में। रिसेंटली टू मैचेस की बात करें तो इस, इस ग्राउंड पे अप्रैल 2021 की पिछले सीजन जो हुआ था वो सीएसके और RCB के बीच का मैच है। सीएसके ने एक सौ इक्यानवे पे चार बनाए थे और RCB ने एक सौ बाईस पे यानी चेसिंग करने वाली टीम लॉस हो गई थी। फर्स्ट इनिंग की बात करें तो स्पिनर ने एक विकेट और पेसर ने तीन विकेट निकाले थे। और दूसरे इनिंग्स की बात करें तो स्पिनर ने पाँच और पेसर्स ने दो विकेट निकाले थे। बोथ इनिंग्स की बात करें तो स्पिनर ने छः और पेसर ने पाँच विकेट निकाले थे।
वहीं दूसरा मैच इसकी बात करें तो राजस्थान रॉयल्स और केकेआर के बीच हुआ था, जिसमें से राजस्थान रॉयल्स ने एक सौ चौंतीस रन बनाए थे चार विकेट के नुकसान पे और केकेआर एक सौ तैंतीस में नौ हो, हो गया था। चेसिंग टीम करने वाली टीम जीत चुकी थी, यानी राजस्थान रॉयल्स जीत चुका था। फर्स्ट इनिंग्स की बात करें स्पिनर और पेसर्स की, तो स्पिनर ने सात विकेट निकाले और पेसर्स ने जीरो। सेकेंड इनिंग की बात करें तो स्पिनर ने दो और पेसर्स ने दो निकाले हैं, यानी दोनों इनिंग्स की बात करें तो इसमें स्पिनर्स का बोलबाला रहता है, पिछले सीजन का विकेट जो था। वहीं RCB और राजस्थान रॉयल्स के टोटल मैच कितने आपस में खेले गए हैं तो यहाँ पे 25 मैचेस खेले गए हैं आपस में। राजस्थान ने 10 मैचेस जीते हैं, RCB ने 12 मैचेस जीते हैं, यानी कुल मिला जुला कर देखा जाए तो दोनों ही टीम का पलड़ा समान रहने वाला है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो RCB का 200 है इस राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ, और लोएस्ट स्कोर की बात करें तो 70 रहता है। हाईएस्ट स्कोर राजस्थान रॉयल्स का 217 है और लोएस्ट स्कोर है अंठावन। राजस्थान रॉयल्स की बात करें तो दो मैच खेली है, दोनों विन हुई है और लॉस एक भी मैच नहीं हुई है। राजस्थान रॉयल्स की बैटिंग इलेवन और प्लेइंग इलेवन की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर क्या रहने वाला है राजस्थान रॉयल्स का, तो ओपनिंग करते दिख जाएंगे आपको जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल और देवदत्त पडिक्कल फर्स्ट डाउन आएंगे, Sanju Samson two down, Shimron Hetmyer आएंगे, उसके बाद रियान पराग, रविचंद्रन अश्विन, युवी नवदीप सैनी, युवी चहल और ट्रेंट बोल्ट, प्रसिद्ध कृष्णा। ये है प्लेइंग इलेवन राजस्थान रॉयल्स का। तो वहीं top batsman Rajasthan Royals run in two two matches, दो मैचेस की बैट्समैनों की बात करें तो कौन टॉप बल्लेबाज किया है, जॉस बटलर हैं जो पहले मैच में पैंतीस और दूसरे मैच में सौ बनाए हैं थे। यशस्वी जायसवाल और बटलर की बात करें तो इस सीजन सबसे पहले शतक मारने वाले वही हैं जॉस बटलर। यशस्वी जायसवाल की बात करें तो पहले मैच में बीस रन और दूसरे मैच में एक रन। देवदत्त पडिक्कल की बात करें तो इकतालीस रन पहले मैच में मारे थे और दूसरे मैच में सात रन। सिमरन हेटमायर पहले मैच में बत्तीस और दूसरे मैच में पैंतीस रन बनाए थे, यानी इनके जो सिमरन हेटमायर हैं और जॉस बटलर हैं इन पे काफ़ी ज़्यादा टीम डिपेंड रहती है। राजस्थान रॉयल्स के ओपनर बॉलर की बात करें तो ट्रेंट बोल्ट हो जाएंगे यहाँ के ओपनर बॉलर जो ओपनिंग में गेंदबाजी करते आप, आपको दिख जाएंगे पावर प्ले में। प्रसिद्ध कृष्णा भी आपको दो ओवर डालते दिख जाएंगे पावर प्ले में, नवदीप सैनी भी। तो चार ओवर और कौन कौन चार ओवर डालेगा इस मैच में राजस्थान रॉयल्स की तरफ से, तो ट्रेंट बोल्ट आ जाएंगे, चार ओवर अपनी पूरी स्पेल निकालेंगे। अश्विन और यूवी चहल, नवदीप सैनी और रिया पराग। नवदीप सैनी तीन या दो डाल सकते हैं, यानी पराग दो डाले तो नवदीप सैनी दो डालेंगे।
और रविचंद्रन अश्विन यहाँ पे चार डालेंगे, प्रसिद्ध कृष्णा चार डालेंगे। प्लेइंग इलेवन की बात करें तो राजस्थान RCB के रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के तो फॉफ डु प्लेसिस हैं, अनुज रावत हैं, बैट जो यहाँ पे आज एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि मैक्सवेल आज खेलने वाले हैं मैच, यानी मैक्सवेल वापस आ गए हैं RCB टीम में, तो RCB काफ़ी मजबूत स्थिति में दिखेगी आज आपको। तो फाफ डु प्लेसिस यहाँ से बैट ये आएंगे, अनुज रावत रहेंगे, Virat Kohli, David Willey, Sherfane Rutherford, Shahbaz Ahmed, Dinesh Karthik, Wanindu Hasaranga, Harshal Patel, Arshdeep Singh, M Mohammed Siraj, यानी वन फाफ डु प्लेसिस एक, डेविड विली दो, शेरफेन रदरफोर्ड तीन, वनिंदु हसरंगा चार, यानी मैक्सवेल के आने से ये शेरफेन रदरफोर्ड बाहर हो सकते हैं, इनकी जगह पे आएंगे ग्लेन मैक्सवेल। टॉप बैट्समैन की बात करें तो स्कोरर की RCB की तरफ से फाफ डु प्लेसिस हैं, जो पहले मैच में अट्ठासी रन और दूसरे मैच में पाँच रन बनाए थे। अनुज रावत इक्कीस run, zero run, Virat Kohli इकतालीस रन, बारह रन, शेरफेन रदरफोर्ड पहले मैच में बैटिंग नहीं आया था, दूसरे मैच में अट्ठाईस रन बनाए थे। दिनेश कार्तिक ने पहले मैच में शानदार चौंतीस रनों की पारी खेली थी और दूसरे मैच में चौदह रन का विनिंग, मैच विनिंग इनिंग खेले थे। RCB की तरफ से कौन कौन ओपन बॉलिंग करने आ सकता है? डेविड विली आ सकते हैं, मोहम्मद सिराज आ सकते हैं, अर्शदीप, आकाशदीप सॉरी आकाशदीप आ सकते हैं। वहीं पे safe captain and vice captain की बात करें तो इस मालिक के लिए विराट कोहली हैं, जॉस बटलर हैं, हसरंगा हैं, हर्षल पटेल हैं, फाफ डु प्लेसिस हैं। वहीं ग्रैंड लीग की बात करें तो ग्रैंड लीग में Anuj Rawat best captain pick हो सकते हैं, हसरंगा और ट्रेंट बोल्ट, ये तीन लोग आपको ग्रैंड लीग में बेस्ट कैप्टन के रूप में मिल सकते हैं। तो चलिए हम आपको dream 11 में ले चलते हैं, आपको टीम बना के दिखाते हैं। दोस्तों बात करें इस मैच में तो क्रेडिट का हाई क्रेडिट इशू के कारण यह मैच हाई रिस्क हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे प्लेयरों का क्रेडिट बहुत ज़्यादा है। तो चलिए हम आपको टीम बना के दिखाते हैं। तो यहाँ पे पिछले मैच में जो शानदार इनिंग्स खेले थे जॉस बटलर हमारी टीम में रहेंगे, वहाँ से आएंगे विराट कोहली बैट्समैन के तौर पे, जो पहले मैच में इकतालीस रनों की शानदार पारी खेली थी। फाफ डु प्लेसिस ने पहले मैच में अट्ठासी रनों की पारी खेली थी। हेटमायर हेटमायर सिमरन हेटमायर लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं राजस्थान रॉयल्स के लिए। पडिक्कल भी शानदार बल्लेबाजी करते हैं, आप जानते ही होंगे। यशस्वी जायसवाल जो पिछले दो मैचेस से उतना अच्छा बल्लेबाजी किया नहीं है, लेकिन मैं कम क्रेडिट होने के कारण मैं इन बल्लेबाज अच्छे हैं, कम क्रेडिट होने के कारण मैं इनको अपनी टीम में पिक कर रहा हूँ। वहीं बात करें तो ग्लेन मैक्सवेल की, जो पिछले दो मैच में अवेलेबल नहीं थे और इस मैच में पूरी तरह से खेलने वाले हैं इस मैच में, यानी ये बेस्ट पिक बन सकते हैं आपके लिए ग्रैंड लीग में कैप्टन के तौर पे। हसरंग हसरंगा को मैं इशू के क्रेडिट इशू के कारण मैं छोड़ रहा हूँ।
डेरी मिचेल खेलने वाले नहीं है, निशम खेलने वाले नहीं हैं, रियान पराग को उतना अच्छा नहीं करते हैं, रियान पराग इस अभी करते दिखे नहीं हैं। शहबाज अहमद की बात करें तो कम क्रेडिट में बढ़िया प्लेयर मिल जाता है आपको, तो इनको मैंने पिक किया है। वहीं बात करें तो हेजलवुड खेलने वाले नहीं हैं, यूवी चहल हैं जो शानदार गेंदबाजी से फंसाते हैं सबको अपनी जाल में ललचाते हैं, इसलिए मैं इनको नहीं लिया हूँ क्योंकि क्रेडिट का इशू बहुत ज़्यादा है इस मैच में। वहीं बात करें तो हर्षल पटेल हैं जो आपके लिए बेस्ट पिक बन सकते हैं। बोल्ट बोल्ट की जगह हर्षल पटेल को आप ले सकते हैं। वहीं हर्षल पटेल को हटाकर अश्विन को रख सकते हैं, यानी काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे गेंदबाज हैं दोनों टीमों के मिला के। लेकिन बात करें ऊपर के जो यूवी चहल हैं, इनका क्रेडिट इशू होने के कारण कोई ज़्यादा लोग इनको ले नहीं रहे हैं। ट्रेंट बोल्ट यहाँ यहाँ पे साफ शानदार गेंदबाजी करते हुए आपको दिख जाएंगे ट्रेंट बोल्ट। तो यहाँ पे मैं अश्विन को हटा के ट्रेंट बोल्ट के साथ जाना चाहूँगा। ये रही हमारी टीम, तो बताइए कैसा रहा ये हमारा टीम। और कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो कैप्टन यहाँ पे विराट कोहली को आप ले सकते हैं और वाइस कैप्टन हेटमा जॉस बटलर को। ये है शानदार Dream 11 का टीम। यहाँ पे दोस्तों कॉपी मत कीजिएगा, कोई कॉपी करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको फुल एनालिसिस बताया हूँ, उससे जाके आपने अपनी दिमाग से अपनी टीम बना लीजिए।